वो जो बेल्ट है ना उसको मारती थी।
आपको उसका बेल्ट से ना?
हाँ और ये जो ये जो है ना छोटा वाला करती थी ना।
हाँ, कलछी से मारी है।
नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। झारखंड के सियासी उठापटक के बीच एक ऐसी खबर आ रही है जिसे सुन करके किसी को भी लगेगा कि हे राम, इस समाज में हो क्या रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं झारखंड के रिटायर्ड आईएएस बीबी पात्रा की पत्नी और अब बीजेपी से निष्कासित नेत्री सीमा पात्रा की, जिसको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इनके ऊपर आरोप है कि उन्होंने घरेलू सहायिका के साथ आठ सालों तक टॉर्चर किया। आठ सालों से सीमा के घर दिव्यांग लड़की काम कर रही थी। सीमा उसके साथ मारपीट करती थी और बंधक बना करके रखा हुआ था। अरगोड़ा पुलिस की टीम ने रांची छोड़कर फरार होने की कोशिश कर रही सीमा पात्रा को आज सुबह चार बजे गिरफ्तार कर लिया। मामला दर्ज करने के बाद पुलिस सीमा पात्रा को तलाश कर रही थी। मंगलवार को सीमा के यहाँ घरेलू नौकरानी का काम करने वाली सुनीता का बयान कोर्ट में दर्ज कराया गया था। सीमा पात्रा गिरफ्तारी के डर से फरार हो गई थी। पिछले दो दिनों से रांची पुलिस सीमा पात्रा को जगह जगह तलाश कर रही थी। कई बार उनके ठिकानों पे रेड भी किया, लेकिन वो नहीं मिली और इसके बाद आज सुबह कार्रवाई जानकारी के आधार पे हो गई। अभी तक वो बीजेपी की नेत्री थी, उन्हें कमान दी गई थी, संयोजिका थी, लेकिन जैसे ही ये मामला सामने आया बीजेपी ने उन्हें पार्टी से निष्कासित कर दिया। सीमा पात्रा ने रांची के अशोकनगर स्थित अपने घर में महिला को बंधक बनाया था। शरीर पे जख्मों के कई निशान देखने को मिले हैं, गर्म तावे से दागा गया है। अब कहते ये हैं कि सीमा के बेटे आयुष्मान के दोस्त हैं विवेक बस के, उन्होंने ही इस दिव्यांग महिला की मदद की। आयुष्मान ने विवेक को बताया था कि कैसे उनकी मां सीमा उनकी घरेलू सहायिका सुनीता को यातनाएं देती हैं। आयुष्मान ने जब इस बारे में विवेक को बताया तो उन्होंने पुलिस की मदद से सुनीता को आज़ाद करवाया। विवेक सचिवालय में कार्यरत हैं। सुनीता नाम की महिला का वीडियो वायरल हुआ था।
वो जो बेल्ट है ना उसको मारती थी।
आपको उसका बेल्ट से ना?
हाँ और ये जो ये जो है ना छोटा वाला करती थी ना।
हाँ, कलछी से मारी है। वही मारी मैडम सीमा पात्रा।
हाँ हाँ और जानते हैं भैया जो गरम तवा जला जला के मारी।
महिला को सीमा पात्रा ने जो कुछ भी उसके साथ किया था वो सुन करके किसी की भी रूह कांप जाएगी कि एक रिटायर्ड आईएएस की पत्नी, बीजेपी की नेत्री, पढ़ी लिखी महिला कैसे किसी इंसान के साथ ऐसा कर सकती है। पुलिस ने एससी एसटी एक्ट और आईसीपी के तहत सीमा पात्रा पर मामला दर्ज किया था। झारखंड के राज्यपाल कहते हैं कि रमेश बैस ने स्वतः संज्ञान लिया था और उन्होंने डीजीपी नीरज सिन्हा से पूछा था कि अब तक सीमा पात्रा पे घरेलू सहायिका के टार्चर के मामले में कार्रवाई क्यों नहीं हुई। उसके बाद ही पुलिस एक्टिव हुई और आज तड़के उन्हें गिरफ्तार कर लिया। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।